हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है? आप सभी लोगों का स्वागत है Infinity Learn NEET by Shri Chaitanya में। तो यार बच्चों, आप लोगों को खबर तो मिली चुकी होगी कि सीबीएसई ने अपने exam pattern में चेंजेस ला दिए हैं। अब देखो, ये जो वीडियो मैं बना रहा हूं वो बना रहा हूं कि इसके Impact क्या होंगे और अभी एग्जिस्टिंग क्लास ट्वेल्थ में जो बच्चे हैं या क्लास इलेवेंथ में जो बच्चे हैं वो अपनी तैयारी को कैसे इस एग्जाम को भी देने लायक बना सकते हैं और आप क्या चीज़ें एक्सपेक्ट करना चाहिए आप लोगों को 2025 में और 2026 में। तो आइए फटाफट से सबसे पहले तो देखिए चेंज क्या है ये बताता हूँ। तो ये देखो, ये एक पब्लिक नोटिस है जो कि रिलीज किया था central board of secondary education यानी सीबीएसई ने कि यार आपको कुछ चेंजेस लाने हैं और उसके बेसिस पे देखिए चेंजेस अब आ चुके हैं। चेंजेस आपके सामने यहाँ पे दिख रहे हैं। आप यहाँ पे देखिएगा पुराने स्केड्यूल के अकॉर्डिंग इनका जो एकेडमिक सेशन 23-24 का था उसमें इन्होंने कॉम्पिटेंसी फोकस्ड क्वेश्चंस डाले थे। कॉम्पिटेंसी फोकस्ड क्वेश्चंस मतलब कि जिनके एप्लीकेशन हो, जो कि रियल लाइफ से रिलेटेड हो, और उसका वेटेज इन्होंने दे रखा था 40%। यहाँ पे आप देख सकते हैं 40% का वेटेज था, ठीक है। 20% आपके एमसीक्यू क्वेश्चन थे, मतलब अगर मान लो 20 क्वेश्चन आ रहे हैं तो 4 ये रहेंगे और 8 आपके ये रहेंगे और बाकी 40% जो था वो आपके normal long answer short answer type question. अब देखो क्या किया, यहां से 10% घटा के इधर चेंज कर दिया है। तो अब कॉम्पिटेंसी जो फोकस्ड क्वेश्चन है उनका वेटेज इन्होंने 50% कर दिया है और एमसीक्यू 20% रखा, मतलब 70% आप मान के चलिए एप्लीकेशन बेस्ड, जिसमें एमसीक्यू भी आएंगे और अलग-अलग केसेस के आएंगे। ये आपके नॉर्मल एमसीक्यू और ये आपके 30% हो गए। अब पहले तो इस चीज को समझते हैं कि ये रीजन क्या है, क्या क्यों वजह पड़ी कि सीबीएसई को यहां से हटा के यहां करना पड़ा। तो देखो इसके कुछ कोर रीजंस मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूं। सबसे पहला रीजन तो यह है कि यार सीबीएसई ये देख रहा है कि जो पुराने टाइम के जो स्टडी पैटर्न चल रहा है जिसमें लॉन्ग लॉन्ग आंसर्स लिखने रहते थे बच्चों को, शॉर्ट आंसर्स लिखने रहते थे, उसका यार एप्लीकेशन वर्ल्ड में कुछ बहुत ज़्यादा सेंस नहीं है। और ये कुछ देखो मेजर रीजंस है। सबसे पहले तो यार अब जो सीबीएसई है वो ये चेक करना चाह रहा है कि यार बच्चों को एक डीपर अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट की मिल रही है कि नहीं, वो सब्जेक्ट को रोट लर्न तो नहीं कर रहे, discouraging the rote memorization among students. Students रट लेते थे यार और रट ले लेके पास हो जा रहे थे, बट देखा यह गया कि यार वो रटने वाले बच्चे या विद्यार्थी हैं आगे जाके कुछ सक्सेसफुल हो नहीं पा रहे हैं। और अगर जिन जिन बच्चों ने प्रॉपरली कॉन्सेप्ट्स को समझा है, अंडरस्टैंड किया है, वही आगे जाके लाइफ में excel कर रहे हैं। तो ये बहुत कुछ कोर रीजंस हैं जिस वजह से ये चेंजेस लाए गए हैं और आप लोग इससे कैसे कोप अप कर सकते हैं। तो देखो मैं आपकी बात करता हूं, सिंपल सी चीज है, आप जहां भी होंगे, देश के किसी भी कोने में होंगे, अब इनका ये चेंज ये दिखाता है कि आप साथ ही साथ जो आपके कॉम्पिटिटिव exams है ना, जैसे जेई और नीट, जो बच्चे इन exams की तैयारी कर रहे होंगे ना, मैं लिखित में बोल रहा हूं, उनको एक एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलेगा बोर्ड्स में, क्योंकि बोर्ड्स का इतना हेवियर होना, एप्लीकेशन बेस्ड प्रॉब्लम्स पे जाना और पूछा जाना, ये दिखाता है कि जेई नीट की जो तैयारी कर रहे हैं, जो ऑलरेडी इसी कंटेंट को पढ़ते हैं, समझते हैं, उनको एक एक्स्ट्रा एज मिलेगा बाकी स्टूडेंट से जो बस मात्र बोर्ड की तैयारी करते हैं। तो आप सभी के लिए एक बहुत अच्छा सा प्रोडक्ट मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूं। Infinity Learn की ऐप को आप डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर सकते हैं।
अब मैं बोल इसलिए रहा हूं डाउनलोड करने को, देखो यार आप देश के अलग-अलग कोनों में होगे जहां पे आपके पास हो सकता है वो अवेलेबिलिटी ना हो कि आप किसी अच्छी कोचिंग में या किसी अच्छे टीचर के थ्रू पढ़ पाओ, तो Infinity Learn के थ्रू आप इंडिया के टॉप एजुकेटर से कनेक्ट हो सकते हो बस आपके एक सिंगल क्लिक पे। आपको ऐप डाउनलोड करना है और ऐप में आपको इतने अमेजिंग फीचर्स मिलेंगे जिससे आपकी बोर्ड की प्रिपरेशन भी सही होगी और साथ ही साथ आपकी कॉम्पिटेटिव exams की प्रिपरेशन भी सही होगी। और एक बात देखो, जितने भी बच्चे इस साल NEET 2024 दे रहे हैं या फिर बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं ना, एक बार अपने सीनियर से ज़रूर पूछना कि 2024 में बोर्ड्स का पेपर फिजिक्स का कैसा आया था। भाई भयंकर स्ट्रॉन्ग, भयंकर ही टफ क्वेश्चन आए थे जो कि हिल भी नहीं रहे थे स्टूडेंट से। तो पॉइंट सिंपल सा है, आपको अपनी प्रिपरेशन को थोड़ा अपग्रेड करना पड़ेगा, एप्लीकेशन बेस पे जाना पड़ेगा और उसके लिए आपको सपोर्ट यहाँ पे Infinity Learn प्रॉपरली दे सकता है। तो डिस्क्रिप्शन में ऐप की लिंक दी हुई है, डाउनलोड करिए, देखिए। आपको उसमें लाइव क्लास, मॉक टेस्ट और CYOT एक बहुत बेहतरीन फीचर मिलेगा, 24/7 डाउट रेजोल्यूशन मिलेंगे और Infinity Learn आपको वेरियस चैनल्स मिल जाएगा, यूट्यूब, इंस्टा, यूट्यूब पे लाइव क्लासेस चलती हैं जहां पे आप ये देख रहे हैं, वहां से भी आप पढ़ सकते हैं। तो प्लीज़ अपनी प्रिपरेशन को नेक्स्ट लेवल पे ले जाइए। ये चेंजेस इसलिए हैं ताकि आपकी पढ़ाई और स्ट्रांग हो पाए, आपकी फाउंडेशन और स्ट्रांग हो पाए, और स्ट्रांग फाउंडेशन हमेशा एक अच्छे मेंटर के साथ ही होती है। तो इसी के साथ वीडियो क्लोज करता हूं। आशा करता हूं आप लोगों को ये Impact को समझने में थोड़ी हेल्प मिली होगी इस वीडियो से। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care all of you.